सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, स्वागत है आपका। जानते हैं आज क्या कहती हैं आपकी राशियां और कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 23 अगस्त 2024 शुक्रवार, भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि सुबह दस बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद पंचमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। रेवती नक्षत्र शाम सात बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। इसके बाद अश्विनी नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। आज का राहुकाल सुबह दस बजकर चौवन मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा, जो दिन का सबसे अशुभ समय है। आज का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चार मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा, जो दिन का सबसे शुभ समय है। आज चंद्रमा मीन राशि पर संचार करेगा और सूर्य सिंह राशि पर रहेगा। Vrischik Rashi 23 अगस्त 2024 शुक्रवार, आज आपके मुख्य शब्द आराम और राहत रहेंगे। आप पिछले कुछ दिनों से बहुत मेहनत कर रहे हैं और अब इस मेहनत का आनंद लेने का समय है। बहुत बड़ी पार्टी ना रखें, छुट्टी का दिन शांति से बिताएं। अपने किसी विशेष प्रियजन से बात कर लेने से आपको बहुत संतुष्टि मिलेगी। दोस्तों के साथ शाम अच्छी रहेगी, लेकिन ज्यादा खाने से बचें क्योंकि यह आपकी अगली सुबह खराब कर सकता है। आपकी कोई पुरानी बीमारी आज आपको परेशान कर सकती है, जिसकी वजह से आपको हॉस्पिटल भी जाना पड़ सकता है और आपका काफी धन भी खर्च हो सकता है। सामाजिक उत्सवों में सहभागिता का मौका है जो आपको प्रभावशाली व्यक्तियों के संपर्क में लाएगा। प्यार का खुमार आज आपके सिर पर चढ़ने के लिए तैयार है, इसका अनुभव कीजिए। सहकर्मी आपको काफी सहयोग देंगे और कार्य क्षेत्र में विश्वास की नींव पर नए रिश्तों की शुरुआत होगी। खाली समय में आज आप अपने मोबाइल पर कोई वेब सीरीज देख सकते हैं। आज आपका आपस में कुछ ज्यादा विवाद हो सकता है, जिसके दुर्गम परिणाम वैवाहिक जीवन के लिए नकारात्मक हो सकते हैं। आज आपकी सभी जरूरतों में साहसी होने का दिन है, चाहे आपकी परिस्थितियां कितनी भी मुश्किल क्यों ना हो। मीन राशि में चंद्रमा आश्चर्य या अप्रत्याशित सकारात्मक बदलाव ला सकता है। हालांकि आपको दूसरों के साथ अपने रिश्तों में थोड़ा कठोर होने की आवश्यकता हो सकती है, क्योंकि यह गोचर छोटे मुद्दों और विचारों को ला सकता है। यदि आप दूसरों पर काम करने के बजाय अपनी कठिनाइयों का सामना करते हैं तो आश्चर्यजनक अवधि बीत जाएगी। आप अपने रास्ते में आने वाली हर चुनौती से निपटने में सक्षम हैं।
गहरे नीले रंग का वस्त्र पहने, नकारात्मकता को दूर करें। सुबह का समय आपके लिए शुभ रहेगा। आज का दिन आप शांति और सुकून से बिताएंगे। कोई भी लेन देन करने से पहले उसके बारे में सोच विचार करना आवश्यक है। इससे आर्थिक स्थितियां आपके सामने स्पष्ट रहेंगी। संबंधों में चल रही गलतफहमियों को दूर करने के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे। काम में रुचि और ध्यान बढ़ाने की कोशिश करें। प्रयास के बाद भी आर्थिक लाभ न मिले तो उदारता बढ़ेगी। जब तक आप वर्तमान स्थिति को अपनाना नहीं सीखते तब तक आगे की बातों में बदलाव लाना कठिन होगा। अन्य लोगों के जीवन से अपने जीवन की तुलना करते हुए खुद में क्या बदलाव आया है, इस पर अधिक ध्यान दें। कार्यस्थल के लोगों पर तुरंत विश्वास करना नुकसान का कारण हो सकता है। हर व्यक्ति की निष्ठा को परखना जरूरी होगा। रिश्तों का महत्व समझ आएगा। पेट से जुड़ी परेशानी घरेलू उपचार से दूर हो सकती है। आप अपने कामों को लेकर थकान महसूस करेंगे। आपकी संतान आपकी उम्मीदों पर खरी उतरेगी। आपको खर्चों को लेकर सावधान रहना होगा। आपके जीवन साथी से किसी बात को लेकर विवाद हो सकता है। परिवार में किसी सरप्राइज पार्टी का आयोजन हो सकता है। आपको किसी संपत्ति संबंधित विवाद में पड़ने से बचना होगा। आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं। सावधानी बरतें। कोई पुराना विवाद उठने से धैर्य बनाए रखें, वरना इसका असर आपकी कार्यक्षमता पर पड़ेगा। उत्तेजित होने की बजाय शांतिपूर्ण तरीके से हल निकालें। वित्तीय गतिविधियों में लापरवाही की वजह से धोखा खा सकते हैं। बात करते हैं लव लाइफ की। आज का दिन अन्य और नए अवसरों के लिए उपयुक्त है। जिन लोगों ने आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया है वे आपसे मिलने या सलाह लेने आ सकते हैं। आज का दिन नए सिरे से अपनी दोस्ती और प्रेम को मजबूत करने का समय है। यह माफी देने, गलतियां भूलने और बेकार की चीजों को नजरअंदाज करने का समय है। आप और दूसरे किसी ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं जिससे आपका संबंध इक्कीस छत्तीस का रहा हो, और यह समय पुरानी बातों को भूलकर एक नई शुरुआत करने का भी है। आज आप आकर्षण का केंद्र बने रहेंगे। आपकी मस्त अदा किसी को बहुत पसंद आएगी। अगर आप किसी पार्टी में दोस्तों के साथ जाते हैं तो आप छाए रहेंगे। सज धज कर जाएं। आज रात आपके हैरान होने की पूरी संभावना है। करियर की बात करें तो हाल ही में दिखावे और छलावे पर खर्च करने के कारण आज आपको नकदी की कमी खलेगी, जिसके चलते आप कर्ज ले सकते हैं। आज आप पीछे रहकर दोस्तों को भी खर्च करने दें। पिछली गलतियों से सीखें और खर्च पर लगाम रखें, कुछ तो भरपाई होगी। उच्च अधिकारी आज आपके करियर को बढ़ाने में मदद करेंगे। आपने जिस तरह से अपने काम को संभाला है उससे आपके उच्चाधिकारी बहुत खुश हैं और आपकी प्रशंसा कर रहे हैं। ऐसे ही मेहनत करते रहें। वैसे आप अब तक जान ही गए होंगे कि सफलता के लिए कोई छोटा रास्ता नहीं होता।
आज आप वह प्यार और खुशी पाएंगे जो आप अपने कार्य क्षेत्र में महसूस करते थे। भारी दिखावे और काम के बोझ की वजह से वह खुशी कहीं दब गई थी, पर एक खुशनुमा पल आपको यह एहसास कराएगा कि आपने यह कार्य क्षेत्र क्यों चुना था और यह क्यों आप पर इतना झंझता है। आज के दिन अपने कार्य क्षेत्र में अपना रवैया बदलने के लिए अति उत्तम है। व्यावसायिक मामलों में बहुत ही सचेत रहने की जरूरत है। किसी सहयोगी का नकारात्मक रवैया आपको परेशानी में डाल सकता है, इसलिए अपने फैसलों पर अमल करें। पब्लिक डीलिंग और संपर्क सूत्रों को मजबूत करने में समय लगाएं। गैर जरूरी खर्चों पर रोक लगाएं। सेहत की बात करें तो दूसरों के बारे में सोच सोच कर खुद को तनाव न दें, क्योंकि जब तक आप यह सब करते रहेंगे पूरी तरह व्यर्थ के सोच विचार और चिंता से उभर नहीं पाएंगे। अगर दवाइयों से अधिक फायदा नहीं हो पा रहा है तो घरेलू उपचार आजमा सकते हैं। किसी विशेषज्ञ से सलाह लेना उचित रहेगा और योग और ध्यान से बहुत आराम मिलेगा। आज ग्रहों की स्थिति आपको अपने भविष्य की सुरक्षा के बारे में सोचने का संकेत दे रही है। बीमा जैसे विकल्पों पर विचार करना बेहतर होगा। ग्रहों का योग इस बात का संकेत दे रहा है कि आज ऑनलाइन शॉपिंग या नए ई कॉमर्स वेंचर्स में रुचि लेना आपके लिए लाभदायक हो सकता है। आज का दिन आपको अपने पोषण और स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देने का संकेत दे रहा है। सही भोजन और अच्छी आहार की आदतें आपके दिन को और सुखद बना सकती हैं। ग्रहों की स्थिति आपको नए व्यावसायिक अवसर प्राप्त कराने में सहायक हो सकती है। नए प्रोजेक्ट या वेंचर में आगे बढ़ने के लिए आज का दिन शुभ है। आज का दिन आपके लिए यात्रा संबंधी योग बना रहा है। जो लोग यात्रा या पर्यटन से जुड़े हुए हैं उन्हें नए अवसर मिल सकते हैं। ग्रहों की स्थिति आज आपको शेयर बाजार या अन्य निवेशों में ध्यान देने का संकेत दे रही है। समय अनुकूल है, इसलिए सोच समझकर निवेश करना लाभदायक हो सकता है। आज का दिन उन लोगों के लिए सुखद है जो डिजिटल मार्केटिंग या ऑनलाइन प्रमोशन के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। आपके नए कैंपेन सफलता की ओर अग्रसर हो सकते हैं। आज का दिन आपको अपने फिटनेस रूटीन में नए प्रयोग करने का योग दे रहा है। यदि आप नया व्यायाम या फिटनेस रेजीम अपनाते हैं तो इसका आपको अच्छा परिणाम मिल सकता है। ग्रहों की स्थिति आपके व्यक्तिगत वित्त को सुधारने के योग्य बना रही है। आज आप अपने बचत या खर्च के तरीके में सुधार करने के लिए प्रेरित हो सकते हैं। आज का दिन नए उद्यम या एंटरप्रेन्योरशिप की ओर पहला कदम बढ़ाने के लिए अनुकूल है। ग्रहों का साथ आपके नए बिजनेस वेंचर में सफलता प्राप्त करने में मददगार हो सकता है। आज का उपाय, लाल रंग देवी लक्ष्मी का प्रिय रंग है।
लक्ष्मी मंदिर जाएं और देवी को लाल वस्त्र, लाल बिंदी, सिंदूर, लाल चुनरी और लाल चूड़ियां अर्पित करें। अपनी प्रार्थना के दौरान अपने हाथ में पांच लाल फूल रखें और देवी लक्ष्मी का स्मरण करें। प्रार्थना के बाद इन फूलों को अपने तिजोरी या अलमारी में रखें। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।